आज 14 मई 2024 है और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में weather forecast क्या होगा इस पर हम चर्चा कर लें। सबसे पहले हम बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की, जहां डे वन में अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हल्की बारिश होने की संभावना है और साथ ही साथ असम, मेघालय और त्रिपुरा में hot and humid weather conditions रहने की संभावना है। डे टू की बात करें तो डे टू में अरुणाचल प्रदेश के अनेक स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ असम और मेघालय के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है और नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हल्की बारिश होने की संभावना है और असम, मेघालय और त्रिपुरा में hot and humid weather conditions रहने की संभावना है। डे थ्री की बात करें तो डे थ्री में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के अनेक स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में हल्की बारिश होने की संभावना है और असम और मेघालय और त्रिपुरा के स्थानों में hot and humid weather conditions रहने की संभावना है। और weather वार्निंग की बात करें तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डे वन में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं असम और मेघालय में थंडरस्टॉर्म एंड लाइटनिंग होने की संभावना है, साथ इन दोनों का आइसोलेटेड प्लेसेस में यानी एक या दो स्थानों में। साथ ही साथ डे टू में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। और डे थ्री में एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग होने की संभावना है। साथ ही साथ ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि thunderstorm and lightning with gusty wind speed 30 to 40 kilometres per hour is very likely to occur over isolated places of Nagaland. साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश के एक या दो स्थानों में एक्सपेक्ट कर रहे हैं हैवी रेन फॉल होने की।